इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 लैप्टॉप में Start Menu में Performance Monitor को किस तरह पिन कर सकते हैं और किस तरह अन पिन कर सकते हैं अभी मैं Start Menu पर किलिक करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Calculator है, This PC है मुझे यहाँ पर Performance Monitor को लाना है मुझे Start Menu में Performance Monitor को पिन करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले Type Here to Search में इंटर करना है Performance Monitor आपको यहाँ दिखाई देगा Performance Monitor इस पर आपको Right Click करना है माउस से और Pin to Start पर क्लिक कर लेना है अब दोबारा मैं Start Menu पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ Performance Monitor दिखा रहा है अब मैं आपको Start Menu में से Performance Monitor को Unpin करके दिखाऊँगा तो आपको सबसे पहले Start Menu पर क्लिक करना है और Performance Monitor पर आकर Right Click करना है माउस से और Unpin from Start पर क्लिक कर लेना है